नमस्कार दोस्तों, आइए देखते हैं कि कल मार्केट कैसे कामकाज कर सकती है, लेकिन उससे पहले disclaimer, video education learning purpose के लिए मेरी तरफ से कोई बाय सेल कॉल रिकमेंडेशन नहीं है। कुछ भी खरीदने बेचने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र की मदद ले लीजिएगा, क्योंकि आपको होने वाले प्रॉफिट लॉस के लिए मैं या मेरा चैनल किसी भी तरह से जिम्मेवार नहीं है। अब दोस्तों, इस डाटा को देख के एक बात समझ में आती है कि रिटेलर तो कल के लिए बुलिश पोजीशन लेके गया है, एफआईआई कहीं ना कहीं मिक्स व्यू लेके गए हैं और प्रॉस वो बीरिश पोजीशन, मैं बोलूँगा कि बीरिश पोजीशन मुझे नज़र में आ रही है और साथ में डीआईआई भी बीरिश पोजीशन लेके गए हैं। तो हो क्या सकता है कल लाइव मार्केट में? दोस्तों अभी एक्सपायरी को बचे हैं तीन दिन, तीन दिन में कोई बहुत बड़ा खेल होने के चांसेस कम रह गए हैं और ये लग रहा है कि एक्सपायरी जो है ये भी कहीं ना कहीं म्यूट एक्सपायरी होगी। आ, कोई बड़े लंबे चौड़े फायर वर्क्स नहीं है जो पिछले दो तीन महीने से आ, मार्केट कर रही है। एक्सपायरी कहीं ना कहीं पैंतीस हज़ार, पैंतीस हज़ार तीन सौ, चार सौ कुछ ऐसी ही रहने वाली है और वहीं निफ्टी की भी पंद्रह आठ सौ, पंद्रह नौ सौ इसी लेवल पे ही हो जाएगी। अब अगर दो दिन में रिटेलर कोई ज़्यादा उथल पुथल नहीं करें तो, क्योंकि ये जो वीक है इसमें इन्होंने अभी बहुत ज़्यादा कुछ गेम प्लान नहीं की, लेकिन अब तीन दिन है, तीन दिन में क्या बड़ी गेम हो सकती है वो देखना पड़ेगा। लेकिन कल का भी जो सेशन है वो कुछ आज की तरह ही रहने वाला है, मिला जुला मिक्स सेशन। नीचे से आपको खरीदारी आते हुए नज़र आएगी, ऊपर से बिकवाली आते हुए नज़र आएगी, क्योंकि रिटेलर ने कहीं ना कहीं पुट भी राइट कर की, की हुई है और कॉल भी राइट की हुई है। और लेकिन रिटेलर ने आज क्या किया, स्टॉक फ्यूचर खरीद लिए, दस लाख से ऊपर कंट्रैक्ट पहुंचा दिए, वहीं इंडेक्स अच्छा खासा माइनस कर दिया। लेकिन दिक्कत यह है कि इंडेक्स इंडेक्स जो है प्रॉस ने खरीदा है, एफआईआई की आज इंडेक्स में रुचि कम थी, तो ये एक इंटरेस्टिंग सेशन है। वहीं एफआईआई ने भी ऊपर के लेवल पे अपनी कॉल डिस्ट्रीब्यूट की है और पुट भी हल्की की है। हालांकि कॉल और पुट में वो बहुत ज़्यादा मुनाफा लेने में कामयाब नहीं हुआ, लेकिन ऐसा प्रतीत होता है कि जैसे बार बार मार्केट ऊपर लेके जा रहा था, Banknifty पैंतीस हज़ार के ऊपर लेके सस्टेन, वहाँ पे कॉल्स ड्रॉप की जा रही थी और जब नीचे आ रही थी तो वहाँ पे कहीं ना कहीं पुट दी जा रही थी और कॉल और पुट दोनों हमारे रिटेलर्स ने ले ली। तो कल क्या हो सकता है, अगर मार्केट गैप अप खुलती है, तकरीबन सौ एक पॉइंट का गैप अप मिलता है, मैं बोल रहा हूँ सौ पॉइंट का गैप अप, ये इंपॉर्टेंट है, तो कहीं ना कहीं जो है निफ्टी पंद्रह हज़ार सॉरी सोलह हज़ार की तरफ जाती हुई आपको नज़र आएगी।
क्योंकि अगर 100 पॉइंट का गैप अप मिलता है तो वो निफ्टी को ओपन कराएगा 15,920 930 के लेवल के ऊपर, और एक बार निफ्टी इसके ऊपर निकल के सस्टेन होना शुरू हुई तो 15,980 16,000 के लेवल तक जाती हुई नजर आएगी। लेकिन अगर फ्लैट ओपनिंग होती है, अगर आप देखते हो कि फ्लैट ही ओपन होती है, तो फिर यही 20 30 50 पॉइंट के दायरे में ऊपर नीचे ऊपर नीचे करेगी और कल एक बार और प्रीमियम ईटिंग सेशन ही होगा। ऊपर से आप बिकवाली आते हुए देखोगे और नीचे से खरीदारी आते हुए देखोगे। उसका रीज़न ये है कि फिर नीचे में पुट पे बहुत अच्छा ओपन इंटरेस्ट बन जाता है और ऊपर कॉल साइड में बन जाता है। तो जब तक ये दो चीज़ें हैं, मार्केट इस रेंज को नहीं काटेगी, 15,900 930 की रेंज को ऊपर की तरफ नहीं काटेगी, तो ये रेजिस्टेंस का काम करेगा। और अगर 15,780 के नीचे सस्टेन होना नहीं शुरू हुई 15 मिनट के लिए, तो यही 15,800 जो है वो सपोर्ट का काम करेगा। आज दिन भर यही काम काज रहा। पंद्रह आठ सौ, आठ सौ पंद्रह, आठ सौ बीस तक आती थी, वहाँ से आठ सौ चालीस पचास तक जाती थी, फिर ऊपर से नीचे आती थी, फिर नीचे से पंद्रह आठ सौ, आठ सौ पचास तक जाती थी और दिन भर यही हुआ। तो अगर ऊपर आपको मिलती है, अगर फ्लैट ओपनिंग होती है या 20 30 40 पॉइंट की ही का ही गैप अप होता है, उस केस में आप जो है पंद्रह नौ सौ की पुट ट्राई कर सकते हो। मैं यही करूँगा। और अगर मुझे बड़ा गैप अप नहीं मिलता तो, और नीचे की तरफ पंद्रह आठ सौ की तरफ आएगी, सात सौ नब्बे आठ सौ की तरफ अगर आती है तो यहाँ से एक बार के लिए मैं कॉल ट्राई करने की कोशिश करूँगा। देखूंगा कि वर्ल्ड मार्केट कितना साथ दे रही है, एशिया कैसे ओपन होता है। वैसे एशिया आज कमज़ोर था, यूएस मार्केट अभी ठीक हो रही है, तो ये समझ में आ रहा है कि एशिया भी कल जो है ग्रीन में ही कामकाज करेगा और हमारी मार्केट को कहीं ना कहीं ग्रीन ओपनिंग में तो हेल्प कर देगा। बाद में हमारा डाटा हमारा डाटा पॉइंट है उसी पे चलेगा। आज काफ़ी दोस्त ये बोल रहे थे कि मार्केट जो है वर्ल्ड मार्केट नेगेटिव थी, हमारी नेगेटिव नहीं हो रही थी। रीज़न इसका ये है, हम मंथली वीक मंथली एक्सपायरी के वीक में, अगर ये मंथली एक्सपायरी नहीं होती तो आज हमने कम से कम 100-200 पॉइंट का गोता हमारी निफ्टी ने भी खाना था। लेकिन मंथली एक्सपायरी जो है ये बड़े प्लेयर्स अभी ख़राब नहीं करना चाहते ताकि इनके प्रीमियम पे ज़्यादा असर ना पड़े। जो भी इनके पास अभी पड़े हुए हैं कॉल्स अभी भी अच्छी खासी एक लाख पाँच हज़ार कंट्रैक्ट थे, आज एटी फाइव थाउजेंड है, लेकिन एटी फाइव थाउजेंड भी अच्छे खासे कंट्रैक्ट हैं। तो ये कॉल्स के रेट ख़राब ना हो, इसीलिए क्या करेंगे, ये कोशिश करेंगे कि एक्सपायरी अभी ऊपर के लेवल पे ही हो, क्योंकि ज़्यादा नीचे जो अभी जा नहीं सकती मार्केट। वहीं Banknifty, Banknifty में भी चौंतीस पाँच सौ ये आपको सपोर्ट लेते हुए मार्केट कहीं ना कहीं नज़र आएगी, और पैंतीस एक सौ, एक सौ पचास यहाँ पे कहीं ना कहीं रेजिस्टेंस लेते हुए नजर आएगी। पैंतीस एक सौ पचास के लेवल से ही आज फ्यूचर ने जो है वापस नीचे की तरफ जो है यात्रा पूरी की है। अगर Banknifty में 301 पॉइंट का गैप अप मिलता है, 300 पॉइंट का, तो Banknifty कहीं ना कहीं पैंतीस पाँच सौ की तरफ जाती हुई नजर आएगी। और अगर ये भी फ्लैट ओपनिंग हुई तो वही पैंतीस हज़ार एक सौ पचास दो सौ से जो है फिर से सेलिंग आएगी और सपोर्ट कहीं ना कहीं फिर आप चौंतीस नौ आठ सौ पचास नौ सौ पे सपोर्ट आते हुए देखोगे।
तो यहाँ पे क्या काम काज करना है, यहाँ पे भी आप चौंतीस सात सौ आठ सौ इस रेंज में अगर मिलती है तो खरीद के चल सकते हो। पैंतीस एक सौ पचास दो सौ की तरफ अगर यहाँ पे जाती है तो आप यहाँ पे क्या करते हो, अगर फ्लैट ओपनिंग होने के बाद यहाँ पे जाती है तो यहाँ पे एक बार के लिए आप पुट ट्राई कर सकते हो या यहाँ पे banknifty सेल करके चल सकते हो। यहाँ पे जो स्टॉप लॉस होगा अगर आप इस लेवल पे करते हो तो पैंतीस तीन सौ सिर्फ सौ पॉइंट का आपका स्टॉप लॉस होगा, क्योंकि अगर पैंतीस दो सौ ढाई सौ thirty five two fifty thirty five two fifty thirty five two eighty अगर ये लेवल ऊपर ऊपर की तरफ जाता है, इससे ऊपर निकलती है तो कहीं ना कहीं ये फिर पैंतीस पाँच सौ की तरफ जाते हुए आपको नज़र आएगी। फिर आ, उस केस में पैंतीस हज़ार ही आपको जो है सपोर्ट का लेवल बनते हुए नज़र आएगा। तो यहाँ पे आपने क्या करना है, buy on dip sell on rise ऊपर भी करना है, banknifty में भी और निफ्टी में भी आपने यही करना है। लेवल का ध्यान रखना, डाटा का ध्यान रखना। तो अगर डाटा ने साथ दिया, लेवल्स ने साथ दिया तो आप जो है एक बार के लिए नीचे की तरफ तेज़ी का और ऊपर की तरफ मंदी का जो है वो ट्रेड ले सकते हो। लेकिन अभी एक चीज़ है, पुट अभी भी एफ I I के पास ज़्यादा है, तो कल भी जैसे आज आपने देखा, कल भी आपको जो है वोलाटाइल सेशन, विक्स नीचे होने के बावजूद एक वोलाटाइल सेशन देखने को मिल सकता है, जिसमें से ऊपर से आप आप एक फास्ट सेलिंग देखोगे और नीचे से एक फास्ट बाइंग देखोगे। ये आपको एक दो दिन ट्रेड अभी होते हुए नज़र आएंगे कि आपने कॉल ले ली और ऊपर से देखा आपने जैसे ही कॉल ले ली दो सौ पॉइंट जो है banknifty नीचे आ गई, और उसके बाद सारा दिन ये देखते रहोगे अब ये कब जाएगी, कब जाएगी, कब जाएगी। तो बेस्ट स्ट्रेटजी क्या ट्रेड लेने की, जब आपका डाटा पॉइंट, जब जो लेवल्स हैं, लेवल्स के आसपास मार्केट मिले तो आप तब ट्रेड लीजिएगा। उम्मीद है दोस्तों इसी के साथ अब आपको ये समझ में आ गया होगा कि कल आपको ट्रेड कैसे लेना है। वीडियो ख़त्म करने ही चाहता हूँ मैं इजाज़त। मेरे वह दोस्त जो फर्स्ट टाइम वीडियो देख रहे हैं, डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दिया हुआ है UPSTOX, ANGEL BROKING, five Paisa, S A S online, ये चारों ब्रोकर हैं। अगर आप किसी के साथ भी अकाउंट ओपन कर सकते हो, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया, लिंक को क्लिक करके घर बैठे हुए अकाउंट ओपन करो। और अगर लिंक के साथ अकाउंट ओपन करते हो तो एक बार डिटेल भी मेरे साथ जरूर शेयर कर लेना टेलीग्राम चैनल पे। इसी के साथ वीडियो करता हूँ ख़त्म। उम्मीद करता हूँ कि कल आप ढेर सारा प्रॉफिट जो है घर लेके जाओगे। नमस्कार, जय हिंद।